तू ही सागर, तू ही सागर है तू ही किनारा कहे छे के अपना अवतार पूरुष श्री राम जन्म्या त्यारे मोतू मूर स्वरुप लईने उतर्या माता कवशल्याय कहें, ना आश्वरुप न नहीं, तमारे तो बालक थेईने जन्म्या उपड़े श्री राम बालक थेईने आगया, तो फरी माताय कहे, एम समझू बालक नहीं था वनू, मारे तो रडतू बालक जोईये अने श्री राम कालू घेलू रुदन करता उतर्या, त्यारे मातानू रुदै कुल कित्थाई उठ्यू आ वातने धर्मना बंधनमा बांधी नर्द अईये, तो अर्थ एवो पन थाई, कि इश्वर नू स्विकार त्यारे स्थाई छे, कि जारे ते निर्दोष निखालस नानू बालक थाईने अउतरे छे अने आ बाबतनू प्रति पिधान ए पन थाई, कि प्रत्येक बालक नो जन्म ए इश्वर नी साक्षी नू अउतरण छे प्रति वर्ष इश्वर केम जन्मे छे? राम, कुरुष्ण, इसू, ए सव दर वर्षे जन्मशा माटे लेता हाँ छे प्रति एक नवु वर्ष एक नवी ताजी शक्यतान उधाई छे इसू नो जन्म नाटाल अने पची नवा वर्ष नो सुभारंब एतो हकिकत मा बाल परवनी उज्वनी जी छे नाटालना केंद्रमा तो बाल इसू छे हुँ अने तमे बाल इसू ने जिटला नजिक थी एने इश्वर पुत्र मानिये अने ए जन्मे एनो वदू महत्व छे अने ए बालक तरीने जन्मे तोज संपूर्ण मानक बालक तरीके तेनो स्विक्रुत ती थाए छे कोई पन बालक ने सवती वदू बालक को साथे गोड़तु होई छे तेती बालक नी आसपास बालक तोड़े वोड़े नभी शक्यता अन्य शक्यताओने ज आकरशे ताजगी ताजगी ने ज आवखारे नाजुकास्य अनेक ना मोँ पर स्मीत ज लहर तूखरे आम लाना मोटा साव ने बालक बनी जवानी तक पूरी पाड़तू अपर्व छे इसुनो जन्म एक बालक नी जग्नासा कुटुहल, मौलिकता, चंचलता अने विस्माई नो जन्म छे अने हाँ, बालक गम्मे त्यां चन्मे, गभाण मां के राज महल मां, तेतो एज परम प्रक्रुती नी भेड़ छे, एटले तनो सर्वता स्विकार छे बालक क्या क्यारे केम कोने गेर जन्मों ते पुछवानू नथी, बालक अउतर्यू, एटले एक आका श्विस्तर्यू इसुए गभाण मां जन्मी ने, तो कुष्णे जेल मां जन्मी ने साबीती आपी, के जन्म स्थर नहीं, पन जन्म पछीनू कर्म तेमने भगवान बनावे छे बाल इसुने पहला मोजोवा आवया कितला भरवाड़ो, और एसव राजी राजी थेईने घेटा अबकरां भेट मां इसुने आपी गया आचे नियती, अने एमाज पड़ी छे शक्यता, ए शक्यतानो उदै एकले नवी शरुवाद के नव वर्ष, आ शक्यता कई, क्यारे आवशे, कौन लावशे, एव कई ने पुछवानू, मात्र ने मात्र प्रतिक्षा करवानी मंगलनी, शूबनी करुणानी नवी ताजी शक्यता तो गभाण माथिये प्रग्टे अने जेलना सड्या माथिये आउतरे, एक बालक बनीने तेने आवकारवा तत्पर रहवानू काम आपनू छे एक देवलमा लोकोए सुन्दर गभाण बनावी, ने मधराते भक्तिमाई उपासनावी दी करी ने बाल इसुनी मुर्ती केंद्र मामुकी सव अहो भाव अनुभवयो बीजे दिवसे वेली सवारे देवलमा खळबढात मची गयो, कारण बाल इसुनी भव्य मुर्ती गूम थाई गया की, कोई के चोरी ली थी आ की, सव शान्ती जाडवी ने मुर्ती शोधवा निकले पड़या धर्मक गुरुए देवल बाहर रस्ता मा एक बालक ने जोयू, जे पोता नी नानी साइकल पर इसुनी मुर्ती ने बेसाडवा मथामन करतू आतू फाधर एक करूना थी बालक ने पूछें, बेटा तने आ मुर्ती गमेशे, बालक तो वाल्ती बोल्यू, आ फाधर गमेशने गया वर्षें मैं बाल इसुने प्राठना करी कहे लूँ, कि जे आ वर्षें नातल मा मने सांता क्लोस नवी साइकल भेट आप से, ने तो बाल इसुने ए साइकल उपर बेसाड़ी में फेर विश, फाधर ने त्यां हजर सव, तो बालक नी सहच्ता पर होवारी गयाूँ कोई मानो सभाव मुझब रोष के क्रोधन शब्दों बोले, ते पहला आज फाधर बोल्या, चालो बेटा, इसुने जारवी ने साइकल पर बेसाड़ी फेर विए, ने पच्छी पाछा गभण मा पूंचाड़ी देए, बालक तो आवाजती राजी थेउ, ने सव, साथे बाल इसुने साइकल पर फेरोवा दिक्डी पड़या, ते सवारे देवल मा बाल इसुनी मूर्ति नी और पेला तेना दोस्त बालक बनने नी उपासना भी दी थाई, नवा वर्षना स्वांग मा स्वागत करवा मा दारू पीने के मास्खाईने के डांस करीने छाक्ता नती खवानू, तो शो करवानू, तेनो जवाब इसु जापे छे, जे कोई भुख्या ने खवडावे छे, ते इश्वर ने खवडावे छे, जे कोई तरस्या ने पाणी पाई छे, ते इश्वर ने पाई छे, जे कोई ठंडी मा ठुठवाता ने उढ़ाडे छे, ते प्रभू नवावर्षनी शक्यता एज के जे संग वेदना दर्शा उसे तेनी वेदना घर्शे तू ही सागर तू ही सागर है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका सहारा रूंडता है तो किसका सहारा